भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो ने रविवार को एक और कामयाबी हासिल की। उसने अपने अब तक के सबसे भारी भरकम L B M three rocket के जरिए ब्रिटेन स्थित वनवेब समूह कंपनी के 36 उपग्रहों को उनकी निर्धारित कक्षा में सफलतापूर्वक स्थापित किया। इसरो के इस 43.5 मीटर लंबे रॉकेट को चेन्नई से करीब 135 किलोमीटर दूर सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र में दूसरे लॉन्च पैड से रविवार सुबह 9 बजे प्रक्षेपित किया गया। ब्रिटेन की नेटवर्क एक्सेस एसोसिएट्स लिमिटेड वनवेब ग्रुप कंपनी ने पृथ्वी की निचली कक्षा एलईओ में लो अर्थ ऑर्बिट में बहत्तर उपग्रहों को प्रक्षेपित करने के लिए इसरो की वाणिज्यिक शाखा न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड एनएसआईएल के साथ एक करार किया है। इस करार के तहत यह वनवेब के लिए दूसरा प्रक्षेपण था। वनवेब ग्रुप कंपनी के लिए पहले 36 सेटेलाइट 23 अक्टूबर 2022 को प्रक्षेपित किए गए थे। वनवेब अंतरिक्ष से संचालित एक वैश्विक संचार नेटवर्क कंपनी है जो कि सरकारों एवं उद्योगों को संपर्क की सुविधा मुहैया कराता है। इसरो के अनुसार L V M three M three OneWeb India two mission पूरा हो गया है। सभी 36 वन वेब जेन वन उपग्रहों को निर्धारित कक्षाओं में स्थापित किया गया है। वन वेब के पास वर्तमान में कक्षा में पाँच सौ बेरासी फाइव एट टू उपग्रह हैं। 36 उपग्रहों के दूसरे प्रक्षेपण के बाद वन वेब के उपग्रहों की कुल संख्या 618 हो गई है, 618 हो जाएगी। जिन उपग्रहों को लेकर एल वी एम थ्री ने उड़ान भरी उनका कुल वजन 5850 टन है। उनका कुल वजन 5805 टन है। इस मिशन को L V M three M three oblique OneWeb India two नाम दिया गया है। वन वेब के सभी 36 उपग्रहों को पृथ्वी की निचली कक्षा में एल ई ओ में स्थापित किया गया है। लो अर्थ लो अर्थ ऑर्बिट या पृथ्वी की निचली कक्षा 400 किलोमीटर और 2000 किलोमीटर के बीच ऊंचाई पर, यानी कि 4000 किलोमीटर से 2000 किलोमीटर के बीच ऊंचाई पर स्थित पृथ्वी के चारों ओर एक कक्षा है। इस कक्षा में बने रहने के लिए एक उपग्रह को लगभग 17,500 मील यानी कि 17,500 मील प्रति घंटे 7.8 किलोमीटर प्रति सेकंड की गति से यात्रा करनी पड़ती है। जिस गति से इसे, जिस गति से इसे ग्रह की एक कक्षा पूरी करने में लगभग 90 मिनट 90 मिनट लगते हैं। The speed of 17,500 mph 7.8 kilometre second at which the force of gravity prevents an object from flying off at a tangent. The result is that an object moving at this speed will simply go round and round the earth. This is a horizontal speed parallel, parallel to the planet. एलईओ में एक उपग्रह प्रतिदिन लगभग 16 परिक्रमा पूरी करता है, यानी कि 16 टाइम्स वो परिक्रमा पूरी करता है। या पृथ्वी के प्रत्येक, हालाँकि जियो में लगभग जो जियो अर्थ ऑर्बिट होता है जो कि 22,000 मील यानी कि 36,000 किलोमीटर की ऊंचाई पर है, जिस बिंदु पर कक्षीय गति जो होती है, ऑर्बिटल जो स्पीड होता है वो थोड़ा धीमी हो जाता है, वो पृथ्वी के स्पीड के साथ घूमता है कक्षा में, पृथ्वी के ठीक एक चक्कर से मेल खाती है। इसका मतलब है कि इतनी ऊंचाई पर एक उपग्रह प्रभावी रूप से पृथ्वी की सतह पर एक ही स्थान पर घूमता है, यानी कि वो पृथ्वी के साथ साथ घूमता है, यानी कि वो एक ही स्थान पर घूमता है, जो उसे उपग्रह इस ऐसे इससे क्या फायदा होता है, वह उपग्रह टीवी और अन्य संचार प्रणालियों के लिए विशेष रूप से उपयोगी होता है। इस तरह के जितने भी टीवी के लिए, ब्रॉडकास्टिंग के लिए जितने भी सैटेलाइट्स हैं वो सब जियोसिंक्रोनस हैं। एल वी एम थ्री के बारे में थोड़ा और विस्तार से बात कर लेते हैं। एल वी एम थ्री इसरो के सबसे भारी रॉकेट वाहक वाहन G S L V M K three का नया नाम है, जो कक्षा में सबसे भारी उपग्रहों को स्थापित करने की क्षमता रखता है। यह भारत का 3 चरणों वाला अब तक का सबसे शक्तिशाली लॉन्चर है, जो 4 टन के उपग्रहों को जियोसिंक्रोनस ट्रांसफर ऑर्बिट जीईओ में प्रक्षेपित करने में सक्षम है और लो अर्थ ऑर्बिट में एलईओ में 10 टन की इसकी वहन क्षमता है। इसमें पहले चरण में, इसके 3 चरण हैं, इसके पहले चरण में तरल ईंधन, ठोस ईंधन द्वारा संचालित 2 स्ट्रैप ऑन मोटर हैं। दूसरे चरण में तरल ईंधन द्वारा है, तरल ईंधन द्वारा संचालित होता है और तीसरा जो है इसमें क्रायोजेनिक इंजन लगा है। तो क्रायोजेनिक के बारे में थोड़ा और विस्तार से बात करेंगे बाद में। तो इसके 3 चरण हैं, तीसरा वाला क्रायोजेनिक इंजन है। एल वी एम थ्री ने अब तक चंद्रयान टू मिशन सहित लगातार 5 सफल मिशन संचालित किया गया, संचालित किया गया है, संचालित किया है।
तो ये कुछ सूचनाएं थी LVM3 के बारे में।